हेलो बच्चों, मैं पूनम राठौड़, Rajasthan सरकार और वेदांता के C S R initiative ई कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। तो बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे थे Visit to Cambridge और लास्ट वीडियो में हमने स्टोरी किसके बारे में पढ़ी? यस, फिरदौस कांगा और स्टीफन हॉकिंग के बारे में। तो आज बच्चों हम इस वीडियो में उन्हीं की स्टोरी कंटिन्यू करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अबाउट थ्री मिनट्स लेटर, तीन मिनट के बाद ही रिस्पॉन्डेड, उन्होंने रिस्पॉन्ड किया, ठीक है, उन्होंने आंसर दिया, I find it amusing when people patronise me, कि मुझे बहुत हास्यप्रद लगती है चीज़, बहुत मुझे हंसी आती है इस बात पे जब लोग मुझे संरक्षण देते हैं। And do you find it annoying when someone like me comes and disturbs you in your work. फिर लेखक आगे क्या पूछते हैं कि आपको इस बात से भी परेशानी होती है क्या जब मेरे जैसा कोई आता है और आपसे आपको क्या करता है, आपको अपने काम में डिस्टर्ब कर देता है। The answer flashed, आंसर जो था वो तुरंत आया, यस, हाँ। Then he smile his one way smile, फिर वो एक तरफा मुस्कुराए, ठीक है। एंड I knew, और मैं जानता था, विदाउट बीइंग सेंटिमेंटल और सिली, यानी मैं तो ना तो भावुक हुआ, ठीक है, और ना ही मूर्ख बना, that I was looking at one of the most beautiful man in the world. तो मैं क्या था, ना तो भावुक था, ठीक है, और ना ही मैं सिली, ठीक है, ना तो मुझे मूर्ख महसूस हुआ और ना ही मैं भावुक हुआ, है ना। मैं ये जानता था कि मैं संसार में सबसे ज़्यादा सुंदर व्यक्ति से मिल रहा हूँ। A first glimpse of him is shocking, यहाँ पे बच्चों ब्यूटीफुल मैन में ए आ जाएगा, ठीक है, प्रिंटिंग मिस्टेक है। A first glimpses of him is shocking, यानी उनकी पहली झलक जो थी वो शॉकिंग थी बच्चों। क्यों? Because he is like a still photograph, वो ऐसे लग रहे थे कि सच में वो एक फोटोग्राफ की तरह हो। As if all those pictures of him in magazines and newspapers have turn three dimensional, और ऐसे लग रहा था कि उनकी जो भी फोटोज थी मैगजीन्स में और जो भी न्यूज़पेपर में, ऐसा लग रहा था कि वो त्रिआयामी हो गए हो, मतलब बिल्कुल स्थिर लग रहे थे, वो स्थिर दिखाई दिए। Then you see the head twisted sideways into a slump, और उनका जो सर था बच्चों, ठीक है, उनका जो सिर था वो साइड में एक तरफ लटकने की मुद्रा में था। The torso shrunk inside the pale blue shirt, और यहाँ पे ये टोसो बच्चों, ठीक है, तो उनका जो धड़ था वो उन्होंने ब्लू शर्ट पहनी हुई थी, उसमें क्या था, श्रंक हो गया था, बिल्कुल सिकुड़ गया था, ठीक है बच्चों। यहाँ पे, यहाँ पे आपको करना है टोसो में धड़, ओके, धड़ कर लेना आपको ये। तो उनकी जो बॉडी थी वो बहुत ज़्यादा श्रिंक हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा सिकुड़ चुकी थी। द वेस्टेड लेग्स, उनके जो पैर थे वो काम के नहीं थे, वेस्ट हो चुके थे, ठीक है।
You look at his eyes which can speak. उनकी आंखों में जब देखते हैं तो ऐसा लगता है कि उनकी आंखें बात करेंगी। स्टिल बिल्कुल स्थिर है। And they are saying something huge and urgent. और उनकी आंखें ऐसा लग रहा था कि वो बहुत कुछ हमें बताना चाह रही है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ अर्जेंट हमें बताना चाह रही है। It is hard to tell what, लेकिन ये पता लगाना बहुत मुश्किल है कि उनकी आंखें हमें क्या कहना चाह रही थी। But you are shaken because you have seen something you never thought could be seen. लेकिन आप क्या करते हैं, आप जब उनको देखते हैं तो कांप उठे हैं। क्यों कांप उठते हैं? क्योंकि आपने कभी ऐसी कल्पना नहीं की होगी कि आप कुछ ऐसा भी देख सकते थे। Before you like a lantern whose walls are worn so thin you glimpse only the light inside is the incandescence of a man. यानी आपके सामने आपको ऐसा लगता है कि एक लालटेन है, ठीक है, और उसकी दीवारें जो है वो बिल्कुल घिस चुकी है और उसमें से क्या है, हल्की सी लो जल रही है। यानी उस व्यक्ति की जो आभा है, आंतरिक आभा उस व्यक्ति की ऐसी लगती है जैसे कि आप कोई लालटेन देख रहे हो, ठीक है, और उसकी दीवारें बिल्कुल घिस चुकी है, ठीक है, और उसमें से आपको लौ जलती हुई नजर आ रही थी, ऐसी उनकी छवि उसको दिखाई दे रही थी राइटर को। The body almost irrelevant exist only like a case made of shadow. और उनका जो शरीर था ऐसा लग रहा था कि वो बिल्कुल एक परछाई की तरह ही अस्तित्व में हो, ठीक है, परछाई से बना हुआ अस्तित्व में हो। So that I no believer in eternal souls, जो कि मैं आत्मा की अमरता में विश्वास नहीं करने वाला। Know that this is what each of us is, everything else an accessory. यानी हम में से प्रत्येक की यही हालत, हम में से प्रत्येक व्यक्ति ऐसा ही है, और ये जो बाहर की चीज़ें ये सारी क्या है, सजावटी सामान है, एक्सेसरीज है। What do you think is the best thing about being disabled? आगे मैंने पूछा, I had asked him earlier. Writer क्या बता रहे, लेखक बता रहे कि मैंने उनसे पहले ये प्रश्न पूछा था, मैं पूछ चुका था क्या कि डिसेबल होने में आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगती है, यानी आप क्या सोचते हैं कि सबसे बेस्ट चीज़ कौन सी है डिसेबल होने में। I don't think there is anything good about being disabled. उन्होंने क्या कहा कि मैं सोचता हूँ कि डिसेबल होने में, निःशक्त होने में कोई सी भी अच्छी चीज़ नहीं होती है, कोई भी अच्छी चीज़ नहीं हो सकती। I think I said, मैं सोचता हूँ, मैंने कहा, you do discover how much kindness there is in the world. तो मैंने उनसे कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि डिसेबल होने में ये होता है कि आपको ऐसा लगता है, आप इस बात की खोज कर लेते हैं कि इस संसार में बहुत ज़्यादा काइंडनेस है, दयालुता है। यस ही सेड, उन्होंने कहा हाँ। It was a disadvantage of his voice synthesizer that it could convey no inflection, no shades or tone. अब बच्चों उन्होंने कहा यस, लेकिन उनकी जगह कौन बोलता था? कंप्यूटर वॉइस, ठीक है। तो उस कंप्यूटर वॉइस की वजह से जब वो बोले तो ना तो उनकी जो आवाज़ थी, ठीक है, उन्होंने जो कहा, ना तो उसमें मुझे कोई लहजा नज़र आया, ठीक है, और ना ही मुझे कोई स्वर परिवर्तन या उतार चढ़ाव उसमें महसूस हुआ। And I could not tell how enthusiastically he agreed with me, और मैं ये नहीं बता सकता था कि कितनी उत्सुकतापूर्ण उन्होंने मेरी बात का समर्थन किया था। Every time I shifted in my chair और turn my wrist to watch the time, जितनी भी बार मैं कुर्सी को खिसकाता रहा, मैंने क्या किया, बार बार अपनी कलाई को मोड़कर अपनी घड़ी में टाइम देखा। I wanted to make every one of our thirty minutes count, यानी मैं तीस मिनट के तीस मिनट जो ठीक है ना, उस तीस मिनट का एक एक मिनट क्या करना चाहता था, यूटिलाइज करना चाहता था, उसका भरपूर प्रयोग करना चाहता था। I felt a huge relief, मुझे बहुत अच्छी यानी बहुत राहत महसूस हुई, एंड एक्सेलरेशन और रोमांच in the possibilities of my body, यानी मेरे शरीर में मुझे बहुत सारी संभावनाएँ और रोमांच महसूस हुआ। How little it mattered then, ये बात कितनी कम महत्व की रह जाती है, that I would never walk, कि मैं कभी नहीं चल सका और इवन स्टैंड और ना ही कभी खड़ा हो सकता था। I told him how he had been an inspiration beyond cliche for me, मैंने उनसे ये कहा कि वो मेरे लिए क्या रहे, एक इंस्पिरेशन रहे, एक प्रेरणा रहे हैं, और ये कोई घिसी पिटी उक्ति नहीं थी। एंड श्योरली फॉर अदर्स, और दूसरों के लिए भी। Did that thought help him, क्या इस विचार ने उनकी सहायता की है। ठीक है बच्चों, तो इसी स्टोरी को हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। अब हम पढ़ते हैं बच्चों ग्रामर सेक्शन। ठीक है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था डिग्रीज के बारे में, three kinds of degrees, positive, comparative और सुपरलेटिव। ठीक है, लास्ट वीडियो में बच्चों हमने पढ़ा था कि पॉजिटिव जो होती है, ठीक है, सिंपल स्टेटमेंट में यूज़ करते हैं, इसमें तुलना सामान्य स्तर की होती है, ठीक है, और कंपैरेटिव होता है दो लोगों के बीच में तुलना की जाती है, ठीक है, और सुपरलेटिव में दो से ज़्यादा के बीच में कंपैरिजन होता है। ओके, कंपैरेटिव को आइडेंटिफाई करने के लिए मैंने बताया था टी एच एन देन, ठीक है, सुपरलेटिव के लिए आपको बताया था टी एच ए द, ठीक है, और इसके लिए मैंने बताया था आपको एज और एस। ओके, कर लिया था हमने आज। अब हम बढ़ेंगे रूल नंबर सिक्स, ठीक है, जिस शब्द के अंत में एक वोवल और एक कॉन्सोनेंट हो तो कॉन्सोनेंट को डबल करके ई आर और ई एस टी लगाने से कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बन जाती है। देखिए बच्चों, बिग, हमने लास्ट वीडियो में जो फर्स्ट एग्जांपल देखे थे ना बच्चों कंपैरेटिव का, मैंने आपको बताया था ना बिग का, ठीक है, तो इसको हमने क्या कर दिया है, डबल कर दिया और उसको ऐसे, ठीक है, तो बिगर बिगेस्ट हो गया। इसी तरीके आपको ये करना है, ठीक है, इनको ये जो कॉन्सोनेंट है इसको डबल कर देंगे, ई आर लगाने से आपकी कंपैरेटिव डिग्री बन जाएगी और ई एस टी लगाने से आपकी सुपरलेटिव डिग्री बन जाएगी। ओके, फिर आपका हॉट, वेट, थिन और रेड, ये आपको करना है। नेक्स्ट रूल देखते हैं, रूल नंबर सेवन।
तीन सिलेबल और प्राय दो सिलेबल वाले शब्दों के पहले मोर और मोस्ट लगा देने से कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बन जाती है बच्चों। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता दिया था सिलेबल क्या होते हैं तो आपको क्या करना है? ब्यूटीफुल देखिए more beautiful most beautiful important intelligent और डिफ़िकल्ट तो आपको मोर और मोस्ट लगा के इनको कंप्लीट कर लेना है ओके मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। डिग्री और जो हमारी स्टोरी है उसको हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? तब तक के लिए आप सारे वर्ड मीनिंग्स और जो भी ग्रामर सेक्शन का पार्ट है आपको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है? तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.